नमस्कार स्वागत आपका निउस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी किसान ये शब्द सुनकर ही हमारे दिमाग में एक छवी बनती है एक व्यक्ति की जो कड़ी धूप में सर पर गमचा बांदे हातों में हल लिये हुए खेतों में काम कर रहा है किसान को हम अंदाता कहते हैं और देश के हर व्यक्ति के दिल में किसानों के लिए एक इज़त का भाव हमेशा से है पर देखा गया है कि कुछ बुद्धी जीवियों के दौरा पिछले कुछ समय से किसानों को राजणीती का केद्र बना दिया गया है किसान सरकार के मैनिफेस्टों में तो होते हैं पर जमीनी हकीकत मैनिफेस्टों में दिखाई गए सपनों से कोसो दूर है महौल कुछ यूँ है कि पहले तो एक किसान दिन रात महनत कर जटाई करता है फिर बीच बोता है फिर खाट पानी और क्या-क्या नहीं करता फ़सल को तयार करने के लिए किसान अपनी सारी जमपुंजी लगा देता है और फिर जब वो किसान वही फसल के लिए सकार के द्वारा बनाए गए केंद्रों पर पहुँचता है तो उसे कुछ मिलता है तो बस निराशा, इंतिजार और लंबी-लंबी कतारे आज हमें कुछ ऐसी ही तस्वीरे देखने को मिली है सारनपुर के फंदी पुरिक से जहां जब किसान अपनी गेहू की फसल बेचने आये तो कई दिन बीच जाने के बाद भी उनका नमबर नहीं आया दरसल पूरा मामला नकुर ब्लॉक की किसान सेवा सहकारी समीती फंद्पुरी पर बनाये गए सरकारी गेहू खरीत केंद्र का है जहां पर गेहू बेचने के लिए आये किसानों की लंबी-लंबी कतारे लगी हुई है किसानों का कहना है कि वो पिछले 3-4 दिनों से दिन रात लाइनों में लगे हुए हैं और गेहू तुलवाने के लिए अपनी बारी का इंतिजार कर रहे हैं मगर उनका नंबर आ ही नहीं रहा किसानों का कहना है कि चुनाव में वोट मांगने के लिए आने वाले जनप्रतिनिधी भी उनकी समस्या से मूँ मोड़े हुए हैं वहीं इस पूरे मामले में किसान सेवा सहकारी समिती फंदिपूरी के एमजी का कहना है कि किसानों को परिशानी तो वास्तव में ही है लेकिन वो भी मजबूर है क्योंकि उनके पास बोरो की कमी है और जो गेहु तुल चुका है उसके उठान की भी विवसा सही नहीं है यही वज़ा है कि समय पर किसानों का गेहु नहीं तुल पा रहा है बारदारना खाले भी नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वो इतना खारीज नहीं हो पा रहा है हमारा फिलाल कले बस इतना ही आप देखते रहें निउस वर्ल इंडिया